दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Lavanya global career planner YouTube channel और मैं हूं आपका host Ashok Kumar Sahu, career coach. आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है उन लोगों के लिए जो जनरल वर्क और होटल इंडस्ट्री में अपना करियर बनाना चाहते हैं, यानी कि काम करना चाहते हैं, विदेश में जाके जॉब लेना चाहते हैं। अगर आप इनमें से एक हैं तो इस वीडियो में बने रहें, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको बहुत फायदा होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपको सचमुच बहुत फायदा होने वाला है। अगर आप पहले बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखें, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर दिन लेके आता हूं आप लोगों के लिए, क्योंकि ये आपका करियर का सवाल है। दोस्त, बात करते हैं जॉब्स का। अगर आप जनरल वर्कर या फिर होटल मैनेजमेंट का जॉब करना चाहते हैं विदेश में, तो हम बात करते हैं मालदीव्स, सिंगापुर, गल्फ कंट्री जैसे Dubai, Abu Dhabi, Saudi, Oman, Qatar, ठीक है, तमाम गल्फ कंट्रीज़ का जितना भी कंट्रीज़ हैं। और बात करें यूरोपियन में तो जैसे कि आप Croatia, Malta, Romania, Serbia, Austria, ठीक है, तमाम देशों के बारे में बात करें। और बात करें मॉरिशस की, तो तमाम जगह दोस्तों अभी बहुत ज़्यादा वैकेंसीज आ रहे हैं, ठीक है। तो मैं वन बाय वन आपको सब बता देता हूं कि कहां पर कितना वैकेंसीज आ रहे हैं और आपको कैसे अप्लाई करना है। ओके, अगर आप एक जनरल वर्कर हैं, ज़्यादा पढ़ाई लिखाई नहीं है आपके पास, लेकिन आपके पास काम का तजुर्बा है, एक्सपीरियंस है, तो दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं यूरोपियन कंट्री में, आप अप्लाई कर सकते हैं यूएस में, आप अप्लाई कर सकते हैं कनाडा में, आप अप्लाई कर सकते हैं ऑस्ट्रेलिया में, गल्फ कंट्री में, मालदीव्स में, सिंगापुर में, ठीक है, और तमाम कंट्रीज़ में दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं। तो बिल्कुल मायूस होने की बात नहीं है कि मैं तो एक जनरल वर्कर हूँ, मुझे कहाँ जॉब मिलेगा। बिल्कुल नहीं, आपको 100% जॉब मिलेगा। बस शर्तें हैं आपके पास आपका पासपोर्ट होना चाहिए, ठीक है, और पासपोर्ट का वैलिडिटी 6 महीने का ऊपर होना चाहिए, ठीक है। आपका उम्र 21 साल से लेके 45 साल तक का होना चाहिए और आप सक्षम होना चाहिए काम करने के लिए। और जैसे कि मैंने कहा कि आपके पास एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है काम का, ठीक है, काम आपको 100% मिलेगा। बात करें होटल मैनेजमेंट स्टूडेंट्स का, जो होटल में इंडस्ट्री में काम करना चाहते हैं, अगर आपके पास थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है दोस्तों, चाहे 2 साल का, 3 साल का, 4 साल का, तो आपको मैंने जितना भी कंट्री जनरल वर्कर के लिए बताया उतना कंट्री में आप जाकर काम कर सकते हैं। बस एक ही चीज़ करना है आपको भाई, इंटरेस्ट लाना है कि आपको कौन सा कंट्री जाना है, कौन सा कंट्री में काम करना है। अगर आपके पास इस सब का आइडियाज़ नहीं है तो आप प्लीज़ अपना काउंसलिंग बुक कराएं मेरे साथ। यहाँ पर मैं नंबर दे दिया हूँ जहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं और अपना स्लॉट बुक करके काउंसलिंग बुक करें और मेरे से आप 1 घंटा बात कर सकते हैं, जिसमें आपको समझ में आएगा कौन सा कंट्री और कहाँ पर जाना चाहिए। अगर आपने एक बार काउंसलिंग बुक कर लिया, समझ जाइए कि आपको जॉब निश्चित ही मिलेगी, आपको सही डायरेक्शन मिलेगा। क्योंकि जब तक आपको सही डायरेक्शन नहीं मिलेगा दोस्तों, तो क्या है, मंजिलें पहुंचने तक देरी होता है, पहुंच तो जाता है लेकिन देरी होता है।
ठीक है। और कई राइटर्स ने ये भी कहा है दोस्तों कि इन्वेस्टमेंट अपने आप पे ज़रूर करें और करियर काउंसलिंग को तो करना ही चाहिए, ये कोई खर्चा नहीं है, it's a kind of investment. अगर आप खुद पे इन्वेस्ट करते हैं तो आपका लाइफ बहुत ही अच्छा होता है। अब इसके आगे बता देता हूँ मैं कि भाई कहाँ कहाँ वैकेंसीज हैं और क्या क्या वैकेंसीज हैं। तो अब बात करें अभी मालदीव्स में, तो F&B waiter की, किचन की यानी कॉन्टिनेंटल किचन की बहुत ज़्यादा वैकेंसीज है। यहाँ पर सैलरी आ रहा है दोस्तों $350 से $550 के बीच में। उसके अलावा आपको सर्विस चार्ज, टिप्स सारी चीज़ें मिल जाते हैं। बात करें सिंगापुर की, तो सिंगापुर में भी F&B service और हाउस कीपिंग का बहुत ज़्यादा वैकेंसीज आ रहे हैं। यहाँ पर सैलरी है दोस्तों 1800 सिंगापुर डॉलर से लेके 2300 सिंगापुर डॉलर। लेकिन हाँ, सिंगापुर में आपको एकोमोडेशन नहीं मिलता और फूडिंग ऑन ड्यूटी टाइम मिली होता है, यानी ड्यूटी मिली होता है। बात करें मॉरिशस का, तो मॉरिशस में सारे डिपार्टमेंट में अभी वैकेंसीज हैं, जैसे आप F&B service कहें, हाउस कीपिंग कहें, फूड प्रोडक्शन कहें, इंजीनियरिंग कहें, सेल्स एंड मार्केटिंग कहें, अकाउंट्स कहें, सभी डिपार्टमेंट में दोस्तों अभी जॉब अवेलेबल है। जनरल वर्कर जो हैं वो यहाँ पर जा सकते हैं किचन हेल्पर में, ठीक है, और पब्लिक एरिया अटेंडेंट में। ध्यान रखिए, वीडियो को पूरा देखिए, स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो फिर आपका जो तकदीर में आने वाला वो भी चला जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये टाइम पास वीडियो नहीं है, ये आपका करियर के रिलेटेड वीडियो है दोस्तों। अब बात करते हैं यूरोप में, तो यूरोप में बात करें malta में, तो malta में सारे वैकेंसीज हैं अभी, जैसे कि आपका F&B supervisor, F&B waiter, housekeeper, housekeeping attendant, public area attendant, food delivery boy, ठीक है, driver, chef, commis 1, commis 2, DCDP, CDP, तमाम सारे वैकेंसीज अभी मतलब malta में भी आ रहे हैं। बात करें क्रोएशिया का, तो क्रोएशिया में अर्जेंट ओपनिंग्स हैं अभी शेफ्स का, कॉन्टिनेंटल शेफ। अगर आपके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस है तो आप एज ए CDP जा सकते हैं, DCDP जा सकते हैं, कॉमी 1 जा सकते हैं, कॉमी 2 जा सकते हैं, किचन हेल्पर जा सकते हैं। अगर आप फ्रेशर हैं, आपका कोई एक्सपीरियंस नहीं है, ठीक है, फिर ट्रेनिंग किए हुए हैं, तब भी आप एज ए किचन हेल्पर आप यूरोपियन कंट्री जा सकते हैं। यहाँ भी सैलरी अच्छा है दोस्तों, 650 से लेकर 750 यूरो आपको बेसिक मिल जाता है किचन हेल्पर के लिए। आगे का जितना भी बड़ा पोजीशन जाते जाएंगे उस हिसाब से आपको सैलरी मिलते जाएगा। क्रोएशिया में आपको फ्री फूड एकोमोडेशन मिल जाता है, साथ ही साथ आपको बोनस मिलता है, इंसेंटिव मिलता है, ओवर टाइम मिलता है, ठीक है। तो अगर एंड ऑफ the day आप देखें तो आप अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। और जैसे ही आप 3 साल वहाँ रह जाते हैं तो आपको ब्लू कार्ड मिल जाता है, और 5 साल कंप्लीट करते हैं तो आपको ग्रीन कार्ड मिलता है। हालांकि इसके लिए आपको एग्जाम भी देना होता है लैंग्वेज का। बात करें ऑस्ट्रिया का, तो ऑस्ट्रिया में बहुत वैकेंसीज आ रहे हैं, पोलैंड में बहुत ज़्यादा वैकेंसीज आ रहे हैं, ठीक है। अगर आप जनरल वर्कर हैं, अगर आप वेयर हाउस में काम करना चाहते हैं तो वेयर हाउस के लिए बहुत ज़्यादा वैकेंसीज आ रहे हैं दोस्तों ये पोलैंड में। आज के इस वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैंने सारे कंट्रीज़ को कंक्लूड कर दिया, इंक्लूड कर दिया इसमें, इस वीडियो में, कि भाई आप जहां भी काम करना चाहते हैं वहां के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पहले रिसर्च कीजिए कंट्री के बारे में कि कौन सा कंट्री आपका प्रोफाइल के हिसाब से बेहतर होगा, कहां आपको जाना चाहिए, कहां का सैलरी आपका सैलरी से मैचिंग करता है। तो तमाम चीज़ों के बारे में अगर आप डिटेल्स में रिसर्च करेंगे और जाएंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है दोस्तों। अब मैंने सारे कंट्री बता दिया, अब अप्लाई कहाँ से करना है अगर ये आपका दिमाग में आ रहा होगा तो देखिए, आप कहीं से अप्लाई करें दोस्तों, हर जगह आपको खर्चा करके जाना ही जाना है। अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो ऑनलाइन में जॉब मिलना इतना आसान नहीं होता है, मिलता है लेकिन लाखों में 2 या 3 जन को, सबको नहीं मिलता है, ठीक है। तो बेटर यह है कि अगर आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है तो आप किसी भी कंसल्टेंट के थ्रू जो आपको अच्छा लगता है वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर चाहें तो आप हमारा भी हेल्प ले सकते हैं। अगर आप एक वेटर हैं, हाउस कीपिंग अटेंडेंट हैं, किचन में काम करते हैं या फिर किसी भी डिपार्टमेंट होटल इंडस्ट्री में काम करते हैं तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। I can help you how to get a job. रही बात चार्जेस की, तो हर कंट्री का चार्जेस अलग अलग होता है दोस्तों। अभी यहाँ पर बताना बहुत मुश्किल है क्योंकि एग्जैक्ट प्राइस बताना पड़ेगा, मेरे पास अभी लिख के रखा नहीं मैंने। तो शायद इस वीडियो के माध्यम से आपका सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर आप कम पढ़े लिखे हैं तब भी आप विदेश जा सकते हैं, अगर आप ज़्यादा पढ़े लिखे हैं तब भी आप विदेश जा सकते हैं, बशर्ते आपको काम करने में इंटरेस्ट होना चाहिए और लगन से काम करना चाहिए। साथ ही साथ अगर आपके पास कुछ एक्सपीरियंस है प्रायरली, चाहे आप किसी भी इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, किसी भी पोजीशन में काम कर रहे हो, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो हमें इजी हो जाता है क्लाइंट को कन्विंस करने या बताने में। यानी कि आप एज ए कैंडिडेट अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको आपका क्लाइंट को बताने में आसान होता है कि मेरे पास एक्सपीरियंस है। अगर वो पूछेगा कि why should I hire you, तो आपको ये बताना है कि भाई जो आपको कैंडिडेट चाहिए, जो आपको एम्प्लॉयज़ चाहिए, जिस कैटेगरी का चाहिए, जो एक्सपीरियंस का चाहिए, जो पढ़ाई लिखा चाहिए, मेरे सब में मौजूद है मेरे पास, ठीक है, इस वजह से आप मुझे हायर कर सकते हैं। तो ये कह सकते हैं। अगर आपके पास कुछ नहीं रहा तो कुछ नहीं बोल सकते ना। तो आपके पास अगर एक्सपीरियंस, एजुकेशन है दोस्तों, तो आप 100% सिलेक्शन होता है। आशा करता हूं आज के इस वीडियो के माध्यम से आपका जो भी डाउट्स था होगा कंट्री को लेकर के, जॉब्स को लेकर के, सैलरी को लेकर के, वो निकल गया होगा। अगर आज का हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर जरूर करें। रही बात दोस्तों ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और यूके का, तो दोस्तों यहाँ पर जॉब्स आपको ऑनलाइन अप्लाई करना चाहिए ये सारे कंट्रीज़ में, क्योंकि वहाँ पर कोई कंसल्टेंट के थ्रू जाना बोले तो बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, तो यहाँ पर आप एफर्ट भी नहीं कर सकते। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि ये सारे कंट्री के लिए आपको ऑनलाइन ट्राई करना चाहिए, ठीक है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपको स्टूडेंट वीज़ा में जाना चाहिए और स्टूडेंट वीज़ा में जाने के बाद आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। क्या क्या बेनिफिट्स मिलता है, कैसे आप प्रोसेस करना चाहिए, मैं आने वाले वीडियो में वन बाय वन बताते जाऊंगा। तो आशा करता हूं आज के वीडियो के माध्यम से आपको बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन मिला होगा regarding your jobs and overseas career. अगर आपको आज का हमारा वीडियो अच्छा लगा हो, टॉपिक अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर जरूर करें। और यार सब्सक्राइब तो करना ही करना है ना, अगर नहीं किए हैं तो, और अपने दोस्तों को वीडियो को शेयर जरूर करें। मिलते हैं इसी तरह का एक नया वीडियो में नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।